Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको Tata Punch ev के प्रोज एंड कॉन्स बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe करिएगा एंड उसके बाद please press the bell icon. तो हम स्टार्ट करते हैं इसके कॉन्स से, because इसमें कॉन्स कम है लेकिन काफ़ी बेसिक कॉन्स है जो कि होने चाहिए थी if you are spending sixteen to seventeen lakhs in this EV, जो कि कॉम्पैक्ट है, जो कि सिटी के लिए बहुत अच्छी है, छोटी साइज़ है, कहीं भी आप इसको ले जा सकते हैं। तो भाई आ, ये सब फीचर्स इसमें मस्ट होने चाहिए थी। चलिए ठीक है, ईवी है तो महंगी तो होगी, लेकिन ऐसा भी नहीं कि आप सोलह सत्रह लाख रुपए दे रहे हैं तो ये सब फीचर्स इसमें मिस कर दिए जाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कौन से। सबसे पहली बात, अगर आप सोलह सत्रह लाख वाला इसका वेरिएंट ले रहे हैं, top model empowered plus, Tata Punch EV empowered plus long range वाला वेरिएंट इसमें ले रहे हैं, सनरूफ वाला, तो सोलह लाख रुपए सत्रह लाख रुपए ऑन रोड आपको पड़ेगी कार। ये fifteen point five lakhs I think ex showroom है इसका। तो सबसे पहला मिसिंग फीचर मैं इसका बताता हूँ कौन क्या है। No spare tyre. Spare tyre आपको मिलता ही नहीं है इसमें। अगर आप लॉन्ग रेंज वाला वेरिएंट ले रहे हैं सोलह सत्रह लाख रुपए दे के, तो उसमें स्पेयर टायर नहीं है। चलिए कोई भी मॉडल आप ले रहे हैं, स्पेयर टायर तो भाई मस्ट है, ठीक है। मान लीजिए स्मॉल रेंज ले रहे हैं, उसमें तीन सौ पंद्रह तीन सौ पचास किलोमीटर की जो भी रेंज है, चलिए उतनी नहीं चलती है, ढाई सौ किलोमीटर चलती है, तो भी भाई कोई तो सौ किलोमीटर जाना चाहेगा एंड, एंड उस सौ किलोमीटर में कभी पंचर हो गई मान लीजिए, तो, तो स्पेयर टायर भाई मस्ट है। कोई भी वेरिएंट होता तो भाई स्पेयर टायर देना था, पता नहीं इन्होंने क्यों नहीं दिया, क्योंकि आप सोलह सत्रह लाख रुपए अगर टॉप वेरिएंट के लिए दे रहे हो, लॉन्ग रेंज के लिए दे रहे हो, तो भी स्पेयर टायर नहीं है, एटलीस्ट उस, उसमें तो देते, इसमें इन्होंने कॉस्ट कटिंग की, तो भाई स्पेयर टायर की कॉस्ट कटिंग हुई इसमें सबसे पहली बात। Then second, sixty forty split आपको नहीं मिलता है रियर सीट में अभी भी, एंड रियर एसी वेंट्स अभी भी नहीं मिलते हैं, थर्ड। एंड आपको फोर्थ है, कप होल्डर्स अभी भी नहीं मिलते हैं। कप होल्डर्स चलिए मैं दस लाख ग्यारह लाख की कार के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, उसमें रियर आर्म रेस्ट दे दिए तो बहुत बड़ी बात है, मारुति तो देता भी नहीं है, आपने देखा होगा काफ़ी सारी कार्स में। लेकिन अगर आप सोलह सत्रह लाख रुपए दे रहे हैं तो इस आ, मतलब इस पर्टिकुलर मॉडल के लिए बोल रहा हूँ, इसको आप कौन गिन सकते हैं कि इसमें आपको रियर जो आर्म रेस्ट मिलता है उसमें कप होल्डर्स नहीं मिलते हैं। एंड अभी भी आप इसका टॉप वेरिएंट लेंगे ना, Tata Punch का नॉर्मल आईसीई वाला जो वेरिएंट आता है पेट्रोल वाला, उसमें भी अगर आप टॉप वेरिएंट लेते हैं तो भी उसमें भी जो डोर रेस्ट रहता है, जहाँ पे आप हाथ रखें हर डोर पे, चारों डोर्स पे, वहाँ अभी भी हार्ड प्लास्टिक है, वहाँ कोई फैब्रिक या सॉफ्ट टचिंग कुछ भी मटेरियल नहीं लगाया गया, स्टिच नहीं किया गया। तो ये आपके पांच पॉइंट्स हो गए कॉन्स में। एक सिक्स पॉइंट बताता हूँ जो कि कॉमन है दोनों में, प्रोज एंड कॉन में। कैसे स्टिफ सस्पेंशन आपको इसमें मिलते हैं, तो ख़राब रोड में अगर आप लो स्पीड से चल रहे हैं तो आपको ज़्यादा झटके मिलेंगे कैबिन के अंदर, because stiff suspension रहेगा। लेकिन प्रॉज में क्या है, जब आप हाई स्पीड जाएंगे तो आपको गड्ढे वगैरह नहीं पता चलते, एकदम स्मूथली निकल जाती है एंड कार हिलती नहीं है ज़्यादा, स्टेबल रहती है एंड हैंडलिंग काफ़ी अच्छी रहती है, कॉर्नरिंग काफ़ी अच्छी रहती है, स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी रहती है, कंट्रोल काफ़ी अच्छा रहता है। तो भाई ये सब एडवांटेजेस है, एडवांटेजेस ज़्यादा हैं, बट वही मतलब वही एक चीज़ है कि बैड पैचेस में अगर आप धीरे स्पीड से चल रहे हैं तो वहाँ पे झटके ज़्यादा पड़ेंगे, that's it. तो अपन इसको कॉमन पॉइंट गिनते हैं।
अब चलते हैं प्रॉज में। इसमें प्रॉज काफ़ी सारे हैं, like lots of features such as ventilated seat, auto dimming I R V मिलता है, अब मल्टी मोड रीजन मिलता है, इसमें क्रूज कंट्रोल तो पहले भी मिलता था।
आर्केड डॉट ई वी मिलता है अब आपको, आपने देखा होगा टाटा सफारी में मैंने दिखाया है टॉप वेरिएंट में, एंड अकॉम्प्लिस प्लस वेरिएंट में दिखाया था, एंड वैसे ही आपको मैंने नेक्सॉन एम्पावर्ड प्लस वेरिएंट में दिखाया था जो ईवी आई थी, उसमें आर्केड डॉट ई वी ऐप्स कैसा रहता है, यूट्यूब वगैरह आप देख सकते हैं एंड गेम वगैरह खेल सकते हैं। अब रिसेंट वीडियो मेरा चेक करेंगे तो उसमें भी मैंने आर्केड डॉट ई वी दिखाया है, लेकिन उसमें साइन इन नहीं किया था मैंने, तो बस जस्ट दिखाया कि कहाँ पे रहता है एंड ये क्या रहता है इसका यूज़ वो भी बताया। तो आप यूट्यूब एंड गेम वगैरह खेल सकते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है, लेकिन जब तक इंटरनेट है तब तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देन एयर प्योरीफायर मिलता है, देन वायरलेस स्मार्टफोन चार्जिंग मिल जाता है, ये नया फीचर है। एंड आपको वायरलेस कनेक्टिविटी भी मिलती है, पहले नहीं मिलती थी, एंड छोटा सा इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता था पहले। अभी सनरूफ वगैरह तो अभी लेटेस्ट आया था, टाटा पंच आईसी में आ गया था, लेकिन ये सब फीचर्स भी हैं इसमें जो कि है। एंड और भी फीचर्स ऐड हो गए हैं, जैसे कि आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम एच डी में मिलता है एंड वो 10.25 इंच का रहता है। एंड आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी एच डी में मिलता है अब, वो भी ten point fully digital instrument cluster मिलता है ना, 10.23 या 10.25 इंच ऐसे कुछ है वो। एंड उसमें आपको नेविगेशन का भी ऑप्शन है, मतलब आप इधर इंफोटेनमेंट सिस्टम में मैप चालू करेंगे, अपने मोबाइल से कनेक्ट करके डेस्टिनेशन सेट करेंगे तो आप इधर भी देख सकते हैं। तो काफ़ी सारे उसमें मोड्स दिए गए हैं कि डिजिटल व्यू देखना है, डायल व्यू देखना है, कैसा देखना है, वो भी है। तो ये सब अपग्रेड्स काफ़ी अच्छे हैं एंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, टच काफ़ी अच्छा है इंफोटेनमेंट सिस्टम का। एंड ये नया है तो ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ कि एकदम हंड्रेड परसेंट एकदम अच्छे से चलेगा, कभी कुछ लैग नहीं आएगा, लेकिन आप यूज़ करोगे तो इसका यूआई वगैरह काफ़ी अच्छा हो गया, यूज़र इंटरफेस एंड uh, काफ़ी अच्छा है, मतलब यूज़ करने में टच रिस्पॉन्स वगैरह से लेकर सब कुछ अच्छा है, फ्लूइडिटी भी काफ़ी अच्छी है। देन इसमें आपको छः स्पीकर पहले जो मिलते थे हरमन के आईसीई में जो मिलते हैं आपको, सेम वही इसमें मिलते हैं, दो ट्विटर चार स्पीकर, काफ़ी अच्छी क्वालिटी, बेट, बेस्ट इन सेगमेंट है आप बोल सकते हो। एंड सेफ्टी फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं, छः एयर बैग मिल जाते हैं एंड डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं चारों ही पहियों में। एंड आपको ई एस पी मिल जाता है, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाता है, ऑटो होल्ड मिल जाता है, ब्लाइंड स्पॉट व्यू मॉनिटर मिल जाता है, because 360 degree camera मिलता है इसलिए। एंड फ्रंट में सेंसर एंड रिवर्स में सेंसर मिल जाता है, हिल डिसेंट कंट्रोल मिल जाता है एंड एस ओ एस कॉलिंग फंक्शन मिल जाता है। एंड आपको 366 लीटर का बूट स्पेस तो मिलता है, ये भी आप प्रॉज में गिनेंगे। एंड ये कॉम्पैक्ट साइज एसयूवी है, मतलब छोटी सी है, आप देखे होंगे अंडर फोर मीटर है, तो आप इसको सिटी में कहीं भी ले जा सकते हो, आराम से कहीं भी पार्क कर सकते हो। तो ये काफ़ी ईजी टू मनोवर रहेगी सिटी के अंदर। एंड ग्राउंड क्लियरेंस भी इसमें इनफ है, मतलब आप कहीं बाहर भी जा रहे हो, कहीं ख़राब रोड में जा रहे हो, वन नाइन्टी एम एम भी काफ़ी है। इसके राइवल से कंपेयर करोगे जैसे निसान मैग्नाइट वगैरह, वो थोड़ी बड़ी हो जाती है लेकिन इससे, लेकिन उसमें 205, 200 एम एम इस टाइप के भी ग्राउंड क्लियरेंस रहते हैं। तो ऐसे कंपेयर करने का तो कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन दो वन नाइन्टी एम एम भी काफ़ी है। एंड उसके बाद रेंज भी ठीक है, अगर आप 421 किलोमीटर वाला लॉन्ग रेंज वाला बैटरी पैक ले रहे हैं, सोलह सत्रह लाख वाला वेरिएंट ले रहे हैं इसका, तो अगर टॉप वेरिएंट की बात करूँ, नीचे भी जा सकते हैं, लॉन्ग रेंज नीचे पे भी आता है, तो आपको 421 किलोमीटर्स कंपनी क्लेम करती है, लेकिन 300 किलोमीटर भी चलेगा फुल लोड के साथ, तो भाई ठीक है उतने प्राइस में, क्योंकि आपको ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगना है, मतलब एक रुपये के अंदर में आप एक किलोमीटर आराम से घूम सकते हैं। तो एंड इसमें आपको मैंने बता ही दिया सब कुछ फीचर्स और एंड बाकी इसकी राइड क्वालिटी एंड आपका इंटीरियर और रिफ्रेश मिलता है, टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलता है, इल्यूमिनेटेड टाटा का लोगो मिलता है एंड लुक फ्रंट का और अच्छा कर दिया गया है एंड फुली कनेक्टेड सामने आपको टेल एलईडी लाइट मिलती है। तो ये सब फीचर्स आपको मिलते हैं इसमें, काफ़ी अच्छे अच्छे हैं। सो गाइज़ यहीं एंड करते हैं इस वीडियो को। यही कुछ प्रॉज एंड कॉन्स थे जो मुझे लगे बताने के लिए, तो मैंने आपको बता दिए। आप भी प्लीज़ कमेंट करके बताइए और कुछ अगर मिस हो रहा हो आप लोगों को क्या प्रॉज एंड कॉन लगता है इस कार का, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। I am waiting for your comments guys.
So guys यही प्रॉज एंड कॉन्स थे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, Subscribe करिए। Subscribe तो सबसे पहले कर दिएगा एंड कमेंट का मैं वेट कर रहा हूँ आप सभी के कुछ पॉइंट्स छूटे होंगे या फिर आपको कोई पॉइंट ऐड करना है तो प्लीज़ प्रॉज एंड कॉन्स में बता दीजिए। प्लीज़ मैं आपके कमेंट्स का वेट कर रहा हूँ। Please bye bye bye, subscribe करिएगा। Thank you so much.